आज की भागती दौड़ती जिंदगी में अपनी मेंटल हेल्थ का ध्यान रखना सभी के लिए बेहद जरूरी है। किसी खास उम्र में ही मेंटल हेल्थ से जुड़ी समस्याएं नहीं होती, बल्कि अलग-अलग उम्र के लोगों को भी अलग-अलग तरह के मेंटल हेल्थ से जुड़ी तमाम समस्याएं हो सकती हैं। सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक हमारे दिमाग में तरह-तरह के हजारों विचार चल रहे होते हैं, कुछ अच्छे तो कुछ बुरे। आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में हर व्यक्ति किसी न किसी जिम्मेदारी के बोझ तले दबा हुआ है। खराब मेंटल हेल्थ के लक्षणों को आमतौर पर किसी काम में मन नहीं लगना और तनाव के रूप में देखा जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये आपके शारीरिक स्वास्थ्य को भी प्रभावित कर सकता है? जी हाँ, मेंटल हेल्थ का असर न सिर्फ आपके विचारों पर पड़ता है, बल्कि इससे आपके सेहत से जुड़ी कई तरह की परेशानियां भी आपको हो सकती हैं। आइए आपको बताते हैं कि किस तरह से मेंटल हेल्थ आपके शारीरिक स्वास्थ्य को भी बुरी तरह से प्रभावित कर सकती है। दरअसल जब आप खराब मेंटल हेल्थ से जूझ रहे होते हैं तो इसके असर से जिंदगी के किसी भी हिस्से को अलग रख पाना नामुमकिन सा होता है। उदाहरण के तौर पर स्ट्रेस को देख लें तो आप जब चिंता या तनाव महसूस कर रहे होते हैं तो शरीर कोर्टिसोल जैसे हार्मोन रिलीज करता है। यह हार्मोन ब्लड प्रेशर को बढ़ाने, इम्यून सिस्टम को कम करने में बाधा डालने और खराब डाइजेशन जैसी तमाम तकलीफों को बढ़ाने में बड़ी भूमिका निभाते हैं। लंबे समय से बना तनाव कमजोर इम्यूनिटी और दिल से जुड़ी तमाम बीमारियां और कई गंभीर बीमारियों को जन्म दे सकते हैं और कई गंभीर बीमारियों को जन्म दे सकते हैं। इसके अलावा डिप्रेशन भी एक बड़ा फैक्टर है। बता दें कि उदास या गुमसुम रह रहे लोग अपना ख्याल ठीक से नहीं रख पाते। डिप्रेशन से ग्रसित लोगों का मन ना तो कुछ अच्छा खाने का या एक्सरसाइज करने का होता है और ना ही उन्हें ठीक से नींद आ पाती है। ये सभी चीजें एक साथ मिलकर आपकी सेहत पर भारी पड़ सकती हैं। ऐसे में डायबिटीज, वजन बढ़ना और नींद से जुड़ी तमाम समस्याओं को भी देखा जाता है। मेंटल हेल्थ के सही नहीं होने पर जैसे सेहत पर इसका बुरा असर देखने को मिलता है, ठीक वैसे ही मानसिक स्वास्थ्य की देखभाल करने पर आपकी शारीरिक सेहत पर भी दुरुस्त असर हो सकता है। थेरेपी, मेडिकेशन और लाइफस्टाइल से जुड़े कुछ बदलाव अपनाकर आप मेंटल हेल्थ से जुड़ी तमाम समस्याओं को मैनेज कर सकते हैं। इससे शारीरिक स्वास्थ्य समस्याओं को बढ़ने से तो रोकने में मदद मिलती ही है, साथ ही इसका जोखिम भी काफी हद तक कम किया जा सकता है। ऐसे में फिजिकल हेल्थ की तरह मेंटल हेल्थ का ख्याल रखना भी काफी ज्यादा जरूरी है। इसीलिए जरूरत होने पर मदद मांगने में बिल्कुल भी ना हिचकिचाएं और इस बात को दिमाग में बिठा लें कि दिमाग का ख्याल रखने का मतलब आपके शरीर का ख्याल रखना भी है, क्योंकि सब कुछ इसी से जुड़ा हुआ है। भागदौड़ भरी जिंदगी और काम का तनाव मेंटल हेल्थ बिगाड़ने का काम कर रहा है। यही वजह है कि मानसिक समस्याएं तेजी से बढ़ती जा रही हैं। हर उम्र के लोग इससे जूझ रहे हैं। हालांकि मेंटल हेल्थ से जुड़ी बीमारियां अचानक से नहीं होती हैं, इसके कुछ शुरुआती लक्षण होते हैं, कुछ संकेत मिलते हैं। अगर इन्हें समय पर पहचान लिया जाए तो आसानी से इससे बचा जा सकता है।